तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस और बिल्कुल ही नए तरीके की चाट की रेसिपी लेके आई हूँ। फ्रेंड्स, आज की जो चाट है ना, आपने पहले कभी नहीं खाई होगी, तो आई होप फ्रेंड्स आपको ये टेस्टी डिलीशियस चटपटी नए तरीके की चाट की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। चलिए शुरू करते हैं रेसिपी, let's start it. तो फ्रेंड्स, ये चाट बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक बड़ा बाउल ले लिया है पहले, और ये चाट बनाने के लिए हम बनाने वाले हैं प्याज के पकोड़े, लेकिन बहुत ही डिफरेंट स्टाइल से बनाने वाले हैं। ये इस तरीके से आपने शायद पहले कभी नहीं बनाए होंगे पकौड़े। तो यहाँ पे मैंने देखिए डेढ़ चम्मच के करीब जो है बेसन ले लिया है, सिर्फ इतना सा ही बेसन लेना है। इसके बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर डालने से जो हमारे प्याज के पकौड़े हैं वो बहुत क्रंची बनेंगे। तो यहाँ पे मैंने जितना बेसन लिया है उतना ही कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ, बल्कि थोड़ा सा कम ही डाला होगा। इसके बाद मैं इसके अंदर एक बहुत ही अनयूजुअल सी चीज़ डाल रही हूँ। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ पाव भाजी का मसाला। फ्रेंड्स, वैसे अगर आप चाहो तो इसके अंदर गरम मसाला, पनीर टिक्का मसाला, चिकन मसाला, कोई भी तरीके का फ्लेवर वाला मसाला आप डाल सकते हो, तो जो आपकी चाट है ना उस फ्लेवर की हो जाएगी। तो इसमें आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप कौन सा वाला फ्लेवर का मसाला इसमें डालने वाले हो। मैं आज इसके अंदर पाव भाजी मसाला डाल रही हूँ। तो इसके अंदर मैंने देखिए आधा छोटा चम्मच के करीब पाव भाजी मसाला डाला है। एक चम्मच के करीब मैं इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा मैंने यहाँ पे गरम मसाला भी डाला है साथ में, इससे टेस्ट अच्छा आएगा। और इसके बाद मैं इसके अंदर डाल दूँगी एक चम्मच के करीब अमचूर का पाउडर, और साथ में मैं इसके अंदर डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक। तो ये जो सारे मसाले हैं और बेसन और जो हमारा कॉर्नफ्लोर है, इसको हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये जो है इससे जो हम प्याज के पकौड़े बनाएंगे बहुत ही क्रंची बनेंगे। थोड़ा डिफरेंट स्टाइल है, I hope आपको पसंद आएगा। तो इसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने थोड़ी सी अदरक ले ली है कद्दूकस की हुई, तो यहाँ पे वन फोर्थ चम्मच के करीब कद्दूकस की हुई अदरक डाल दी है। और यहाँ पे मैंने ले लिए हैं प्याज। अब देखिए प्याज मैंने काटे हैं बिल्कुल ही डिफरेंट स्टाइल से, इस तरीके के मोटे मोटे लच्छे काट लिए हैं मैंने, और इनको मैं डाल दूंगी। प्याज आप जब काटो तो बिल्कुल सूखे होने चाहिए, उसमें पानी नहीं होना चाहिए। फ्रेशली काटिएगा और पानी बिल्कुल हटा लीजिएगा। और इसके बाद इसको हम देखिए इसके अंदर टॉस कर देंगे मसाले के अंदर, जिस तरीके से मैं वीडियो के अंदर कर रही हूँ। इससे क्या होगा कि जो प्याज के अंदर हल्का फुल्का मॉइस्चर होता है, इससे सारा का सारा जो पाउडर और मसाला है ये प्याज के ऊपर चिपक जाएगा। और जब हम इसको फ्राई करेंगे तो ये बहुत ही क्रंची बन जाएंगे। प्याज बिल्कुल ऐसे कुरकुरे हो जाते हैं ना, मज़ा आ जाता है इनको खा के। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। अब चलिए इसको फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मीडियम से थोड़ा सा तेज़ गरम मैंने ऑयल रखा है, बहुत ज़्यादा हॉट नहीं होना चाहिए ऑयल। अब इसके अंदर हम ये प्याज थोड़े थोड़े करके डालेंगे, एक साथ सारे मत फ्राई कीजिएगा, बैचेज में फ्राई कीजिएगा। और इसको हम मीडियम आंच पे फ्राई करेंगे, एकदम से बहुत ज़्यादा कलर नहीं आना चाहिए। धीरे धीरे देखिए ब्राउन होंगे, क्रिस्पी हो जा हो जाएंगे ये प्याज।
तो ये देखिए, बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है, ब्राउन कलर आ गया है। अब मैं इनको निकाल लूँगी। बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं दीजिएगा, नहीं तो प्याज कड़वे हो जाएंगे। और ये देखिए, मैं निकाल लेती हूँ, गोल्डन कलर आ गया है बहुत ही अच्छा सा। ये मैंने एक दिन ऐसे ही, अभी बरसातों का टाइम चल रहा है तो मैंने कहा बहुत ज़्यादा बेसन यूज़ होता है बाकी नॉर्मल पकौड़ों में, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल ट्राई की है। नए तरीके की चाट है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए क्रिस्पी क्रिस्पी हमारे पास यहाँ पे मसालेदार प्याज हो गए हैं इकट्ठे। और ये मैं टिश्यू पेपर में निकाल रही हूँ ताकि एक्स्ट्रा जो ऑयल है वो निकल जाए। और ये एक बार ठंडे हो जाएंगे, उसके बाद हम चाट बनाना शुरू करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये ठंडे हो गए हैं। मैं इसको एक बाउल में निकाल लेती हूँ। और ये बहुत ही क्रिस्पी हैं, क्रंची हैं, क्योंकि इसके अंदर हमने कॉर्नफ्लोर भी डाला है। तो ये ऑयल भी सेपरेट हो गया है देखिए। अब इस बाउल के अंदर मैं डाल रही हूँ टमाटर। तो यहाँ पे एक बड़ा टमाटर है, उसको मैंने इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। पल्प हटा दिया था मैंने टमाटर का, लिक्विड नहीं होना चाहिए, जो पल्पी साइड है वो हटा दी है। और टमाटर में से बीज वगैरह मैंने हटा दिए हैं। और इसके बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ वन फोर्थ चम्मच के करीब चाट मसाला और वन फोर्थ चम्मच के करीब ही मैंने इसके अंदर लाल मिर्ची का पाउडर डाला है। और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ काला नमक थोड़ा सा स्वाद अनुसार। और इसके बाद आधा नींबू इस पर हम छिड़क देंगे और इसको फटाफट से मिक्स कर लेंगे। और जब ये चाट आपको खानी हो तभी आप इसके अंदर टमाटर वगैरह मिक्स कीजिएगा। आप चाहो तो वैसे इसके अंदर खीरा भी डाल सकते हो, बीज वगैरह निकाल के। तो ये जो बहुत ही डिफरेंट स्टाइल की मसालेदार चाट है ना, ये बहुत ही टेस्टी है। I hope friends आपको ये बहुत ही अलग सी लगेगी और इन बारिशों के सीज़न में एक बार तो आप ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। ये स्पाइसी है, क्रंची है, कुरकुरी है और थोड़ा सा अलग टेस्ट है इसका। तो I hope friends पसंद आई होगी। पसंद आई तो ट्राई कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ।
तो फिर मिलती हूँ ऐसे ही किसी बढ़िया वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।
इसके अलावा फ्रेंड्स और भी टेस्टी डिलीशियस स्नैक्स की, केक्स की, चॉकलेट्स की, सब्जियों की रेसिपीज़ देखनी है तो मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ बनाई हैं, प्लेलिस्ट भी बनाई है रेसिपीज़ की, प्लीज़ चेकआउट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।